आज के सेशन में आपका स्वागत है और इस सेशन में हम चर्चा करेंगे on clause number 5.1.2 customer focus. ये ISO 9001 2015 का क्लॉज है और आज इसके ऊपर चर्चा होगी। और जैसा कि हर बार मैं करता हूँ, इस बार भी आपको स्टैंडर्ड में जो रिक्वायरमेंट जैसी दी हुई है वो मैं सबसे पहले आपको पढ़ के बताऊंगा और उसके बाद में उसी के ऊपर विस्तार में चर्चा करेंगे। तो clause number 5.1.2 customer focus. Top management shall demonstrate leadership and commitment with respect to customer focus by ensuring that A, B, C तीन पॉइंट्स हैं इसमें। Customer and applicable statutory and regulatory requirements are determined, comma understood and consistently met. B, the risks and opportunities that can affect conformity of products and services and the ability to enhance customer satisfaction are determined and addressed. And C is the focus on enhancing customer satisfaction is maintained. So this is all in this requirement. This is a small requirement and uh, uh, जैसा कि हम uh, अब हम इसको विस्तार में चर्चा करेंगे इसके ऊपर। और छोटी सी रिक्वायरमेंट है और टॉप मैनेजमेंट का इसमें रोल है और टॉपिक है customer focus, कि कस्टमर के ऊपर हमें फोकस करना है। तो एक बात तो आप बिल्कुल क्लियरली समझ लीजिए कि कस्टमर की क्या इम्पोर्टेंस है हमारे संस्थान के अंदर। कस्टमर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर कस्टमर नहीं है तो संस्थान नहीं है। पैसे जो आते हैं वो तो कस्टमर से ही आते हैं। हम अपनी प्रोडक्ट को और सर्विस को कस्टमर को बेचते हैं और कस्टमर हमें पैसा मिलता है कस्टमर से, उसी से हमारा संस्थान चलता है, उसी से संस्थान आगे बढ़ता है। तो कस्टमर का बहुत बड़ा योगदान है हमारे संस्थान को चलाने में, मैं कहूँगा सबसे ज़्यादा योगदान है। और ये customer focus का क्लॉज है 5.1.2 और इसमें सबसे बड़ा रोल है टॉप मैनेजमेंट का। और टॉप मैनेजमेंट क्या होती है? जो लोग संस्थान को चलाते हैं, जो लोग संस्थान से जुड़े हुए हैं, जिन्होंने शुरुआत की है, जो अपना पैसा लगाते हैं और कटिबद्ध हैं, मतलब कमिटेड हैं अपने संस्थान को चलाने के लिए, उसको आगे बढ़ाने के लिए, वो हुआ हमारा Top management. तो टॉप मैनेजमेंट की ज़िम्मेदारी होती है कि उनको ये दर्शाना है कि उनकी जो leadership है, leadership का मतलब समझिए पहले तो। लीडर्स कौन होते हैं? लीडर्स वो होते हैं जो दूसरों की फ़िक्र करते हैं, दूसरों के बारे में सोचते हैं, दूसरों के बारे में ख्याल रखते हैं, वो है लीडर्स। और कमिटमेंट जो है हमारा कि हमने पक्का इरादा किया हुआ है कि ये काम हम करेंगे, तो वो हुआ हमारा कमिटमेंट। और काहे के बारे में हमारा leadership और कमिटमेंट है? customer focus के बारे में। To with respect to customer focus, customer focus के बारे में हमारा leadership और कमिटमेंट जो है वो हमें टॉप मैनेजमेंट को दर्शाना है बाय एंश्योरिंग that. और कैसे वो कमिटमेंट दर्शाया जाएगा, कैसे वो हमारा कटिबद्धता जो है अपने संस्थान के लिए और अपने कस्टमर के लिए हम कैसे दर्शाएँगे, इसमें तीन पॉइंट दिए हुए हैं। Point number A, customer and applicable statutory and regulatory requirements are determined. तो जो रिक्वायरमेंट्स हमारी होती हैं प्रोडक्ट या सर्विस की, उसमें से बहुत सारी रिक्वायरमेंट तो संस्थान बताता है कि भाई क्या होंगी वो। कोई भी प्रोडक्ट है तो हमने अगर उसको डिज़ाइन कराया है या किसी पर्टिकुलर डिज़ाइन के हिसाब से है तो उसकी, उस प्रोडक्ट की क्या खासियत है, उसमें क्या क्या क्वालिटीज़ हैं, तो ये सारा तो संस्थान बताता है। तो जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनमें संस्थान डिसाइड करता है कि क्या क्या रिक्वायरमेंट होंगी। इसके अलावा कस्टमर जो चाहता है हमारे से कि इस प्रोडक्ट में कस्टमर की क्या रिक्वायरमेंट है, वो सबसे ऊपर होती हैं, क्योंकि कस्टमर को ही तो हमें संतुष्ट कराना है। जो प्रोडक्ट या हमारी सर्विस जो है वो कस्टमर को जाएगी, तो कस्टमर अगर सेटिस्फाइड है, कस्टमर अगर तसल्ली है उसको प्रोडक्ट से, तो कस्टमर हमसे और ख़रीदेगा वो प्रोडक्ट, या दूसरों को भी बोलेगा भाई इनका प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, आप ख़रीद सकते हैं। तो कस्टमर की जो रिक्वायरमेंट है और इसके अलावा जो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट है, एप्लीकेबल लॉ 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 से संबंधित जितनी रिक्वायरमेंट है हमारी, statutory and regulatory requirement और कस्टमर रिक्वायरमेंट, ये दोनों requirement statutory and legal requirement जो है वो उनका तो हमें ख्याल रखना ही है, हर हालत में हमें उन्हें पूरा करना है। और कस्टमर की जितनी रिक्वायरमेंट है उसको पूरी तौर से समझना है, लिखित रूप में रखना है और ताकि सबको समझ में आए कि क्या है कस्टमर की रिक्वायरमेंट और उस प्रोडक्ट या सर्विस से रिलेटेड कौन सी रेगुलेटरी या स्टेट्यूटरी रिक्वायरमेंट्स हैं जो कि संस्थान को पूरी करनी है तो उनको पता लगाना है, उनको पूरी तौर से डिटरमिन करना है, उनको समझना है पूरी तौर से और हमें ये पक्का करना है टॉप मैनेजमेंट को कि वो पूरी हों, बराबर पूरी हों, लगातार हम उसके ऊपर काम करते रहें और इसका पक्का करें इस बात को कि वो सारी रिक्वायरमेंट कस्टमर की और एप्लीकेबल रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट जो है वो हर हालत में पूरी हो रही हैं। तो ये हुआ ए। अब आइए बी के ऊपर, risks and opportunities that can affect conformity of product and services and the ability to enhance customer satisfaction are determined and addressed. तो रिस्क एंड अपॉर्चुनिटी हमारे जो जिन हालात में, जिन दशा में और दिशा हमारी है, दशा और दिशा दोनों को, मतलब कंटेक्स्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन जो है, उसको ध्यान में रखते हुए क्या हमारी रिस्क हैं और क्या हमारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उनको ध्यान में रखना है हमको। और जिनसे कि हमारा प्रोडक्ट की कंफॉर्मिटी या सर्विस की कंफॉर्मिटी के ऊपर असर पड़ सकता है, ऐसे रिस्क और अपॉर्चुनिटीज़ को हमें ध्यान में रखना है और हमें कस्टमर सेटिस्फेक्शन को बढ़ा बढ़ाना है हर हालत में। तो ये चीज़ों को, रिस्क और अपॉर्चुनिटीज़ को दोनों को ध्यान में रखते हुए हमें कस्टमर सेटिस्फेक्शन कैसे बढ़ेगा उसके ऊपर ख्याल करना है। तो हमें ये चीज़ का पता लगाना है और उसको कार्यान्वित करना है, उसके ऊपर विचार करना है, उसको लागू करना है। तो रिस्क और अपॉर्चुनिटीज़ दोनों हमें देखनी है कि क्या है हमारे संस्थान से रिलेटेड और कौन कौन सी हैं, और उनके ऊपर विचार करके हमें कस्टमर सेटिस्फैक्शन को बढ़ावा देने के लिए किसको किस तरीके से लागू करना है वो उसका हमें ख्याल रखना है। और तीसरी चीज़ है focus on enhancing customer satisfaction is maintained. Customer satisfaction, customer को पूरी तसल्ली होनी चाहिए आपके प्रोडक्ट या सर्विस से। तो ये हमको हर हालत में मुहैया करानी है कस्टमर को। कस्टमर को सेटिस्फैक्शन पूरा मिलना चाहिए, कस्टमर सेटिस्फैक्शन लगातार मिलना चाहिए, क्योंकि किसी भी टाइम पे अगर कस्टमर सेटिस्फैक्शन में कोई कमी आएगी तो कस्टमर हमारे से दूर भाग जाएगा, और कस्टमर अगर हमारे हाथ से गया तो हमारा संस्थान चलेगा कैसे भाई?
तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि एनहांसिंग कस्टमर सेटिस्फैक्शन जो है, उसके ऊपर हमारा तवज्जो रहनी चाहिए, हमारा फोकस रहना चाहिए, हमारे सारे एफर्ट्स उसके ऊपर लगनी चाहिए कि कस्टमर फोकस जो है, वो कस्टमर सेटिस्फैक्शन को एनहांस करने के लिए हमारा फोकस हमेशा बना रहे, हमारी तवज्जो हमेशा उसके ऊपर रहे, हमारा ध्यान उसके ऊपर हमेशा रहे कि कस्टमर सेटिस्फैक्शन बना हुआ है। हर हालत में हमको बना के रखना है कस्टमर सेटिस्फैक्शन। तो ये थी टोटल रिक्वायरमेंट और मुझे उम्मीद है कि पूरी रिक्वायरमेंट आपको हर तरीके से समझ में आ गई होगी। और अगर कोई चीज़ न समझ में आई हो तो भाई इस वीडियो के नीचे अपनी शक, शुबा, संशय जो भी है उसको लिख दीजिए तो मैं आपको और डिटेल में समझाने की कोशिश करूँगा। और <clears throat> अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो मुझे लाइक भी दीजिए और थम्स अप भी दीजिए और मेरे वीडियोस को आपस में शेयर भी कीजिए ताकि और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। और आ, मेरी चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ कृपा करके मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो लोड करूँ और आम तौर से मैं वीडियो हर संडे को लोड करता हूँ दस बजे और शाम के पाँच बजे के बीच में तो जब भी मैं लोड करूँ तो फ़ौरन आपके पास इन्फॉर्मेशन पहुँचेगी और उसी हिसाब से आप तुरंत मेरा वीडियो देख सकेंगे। तो धन्यवाद बहुत बहुत और फिर मिलते हैं अगले रविवार को। Thank you, bye bye.